हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज का जो वीडियो है वो भी एक Vlog है। देखिए, स्टिचिंग के चक्कर में कई बार घर के काम काफ़ी रह जाते हैं, तो सोचा क्यों ना आज आपसे शेयर भी किया जाए थोड़ा सा जो मैं एक्स्ट्रा काम भी करती हूँ और उससे भी आप कुछ सीख सकते हैं। तो चलिए आज का Vlog उसी पे, चलिए Vlog शुरू कर लेते हैं। तो हालत क्या है, मेरी बेटी ने सारे टेडीज़ वगैरह निकाल दिए और दो दिन पहले कपड़े धोए थे, वो फिर अंदर ही डाले क्योंकि बारिश का सीज़न है। तो आज मैं मॉर्निंग में ही तय कर रही थी, वो देखिए मैंने थोड़े से तय कर दिए हैं, थोड़े से रह गए थे तो ये तय कर रही हूँ और अब इन्हें ही संभालूंगी। उसके बाद मेरी डस्टिंग वस्टिंग हो चुकी है ना, ब्रेकफास्ट हो चुका है, अब अब लंच के लिए जाऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं ये रूम को संभालूंगी और कैसे स्पेंड करती हूँ अपना दोपहर का टाइम, तो वो आपसे शेयर करूँगी। तो चलिए मैं ये रूम समेट लूँ पहले।
देखिए अब बारिश का मौसम शुरू हो गया है तो घड़ा मैंने लगा रखा था, तो मम्मी बोलने लगे कि बारिश में घड़ा नहीं रखते हैं, इसमें गमी सी आने लग जाती है, अच्छा नहीं होता है बारिश के मौसम में घड़ा किचन में रखना। तो मैंने उसको भी क्लीन करके फिर उसको धो धा के मैंने हटा दिया है, ताकि उसकी जगह फिर दूसरी स्टोरेज के लिए अपनी वल्टोई निकालूंगी। तो ये देखिए फिर मैंने घड़ा धो के सूखने के लिए,
देखिए घड़े को मैंने हटा दिया। तो ये पता नहीं आप लोग इसको क्या बोलते होंगे, हमारे यहाँ बल्टोई बोलते हैं इसको पंजाबी में। तो
आपके यहाँ इसे क्या बोलते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, ताकि मुझे भी पता लगे कि इसको और क्या-क्या, कौन-कौन सी जगह पे क्या-क्या बोलते हैं।
इतनी जगह खाली खाली सी लग रही है, वो घड़ा इतना बड़ा सा था ना, तो इतना भरा भरा सी लगती थी ना मेरी ये, मतलब जैसे ये मेरी स्लैब पे जोड़ है जो निशान है, तो यहाँ पे वो पूरा भरा हुआ ही रही सी लग रही है किचन ना मेरी।
फिर उसके बाद किचन के बाद मैंने अपने बाथरूम्स को क्लीन करना शुरू किया, क्योंकि देखिए बाथरूम भी क्लीन होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। अगर बाथरूम गीले रहेंगे और एक बारिश का मौसम है तो बहुत गंदगी सी गीला गीला सा हर जगह रहता है, सूखते भी नहीं हैं जल्दी से। तो मैंने बाथरूम को अच्छी तरह से धो के उसे वाइपर कर वाइप करके और उसमें पोछा लगा दिया, जिससे वो अच्छी तरह से सूख जाए। और साथ ही फिर मैंने मशीन भी लगा दी है अपनी, क्योंकि मुझे कपड़े भी धोने थे। साथ साथ मेरे कपड़े भी धुलते रहेंगे और साथ साथ मेरी दूसरे काम भी होते रहेंगे, मैं रूम को भी संभाल लूँगी। देखिए जब मैं जेंट्स की, जब मेरे हस्बैंड के या बेटे के अंडरवेयर बनियान को मैं इस तरह से तय करके रखती हूँ जिससे कि वो बिखरते नहीं हैं। बनियान को तय करने के बाद उसके बीच में ही अंडरवेयर रख देती हूँ, जिससे उन्हें लेने में भी, कैरी करने में भी आसानी रहती है। तो आप भी ये टिप जो है अपना सकते हैं।
देखिए, इस तरह से कपड़ों को संभालना बहुत आसान हो जाता है और कप जो है पेयर बना रहता है और इस तरह से वो हिलता भी नहीं है और उनको भी अपने आप लेने में आसानी हो जाती है। नहीं उसके बाद मैंने जल्दी जल्दी से अपने कपड़े समेटने शुरू किए और उन्हें अपनी अपनी जगह पे रख दिया, जहाँ पे जिस जिसकी जो जो स्पेस था उस जो उस जगह पे रखा है, टेडीज़ को संभाल दिया और करीबन 10-15 मिनट में मेरा ये सारा जो बेड था मेरा क्लीन हो गया। तो टाइम के बीच में से या आप दूसरे काम करते करते भी इसे थोड़ा थोड़ा करके ईज़ी से अपना टाइम भी सेव कर सकती हैं और अपने घर को क्लीन भी रख सकती हैं। देखिए, कमरे को क्लीन करने के बाद मैं आ गई किचन में और किचन में देखिए पहले से ही आपको अपने माइंड में अपने काम को सेट करके रखना होगा कि अब मुझे जाकर किचन में पहले क्या करना है, फिर उसके बाद क्या करना है, क्योंकि इससे क्या है आपका काफ़ी टाइम सेव हो जाता है और मल्टीटास्किंग से आपका काम भी काफ़ी जल्दी हो जाएगा और आपको इतनी टेंशन भी नहीं होगी। तो मुझे किचन में जाने के लिए पहले ही माइंड में मैंने प्रिपेयर कर लिया था कि मुझे कौन सी दाल बनानी है, मैंने वो रख दी। उसके साथ ही साथ मैंने देखिए मुझे मक्खन निकालना था तो मैंने दूध का पतीला खाली किया, उसी में मैंने मक्खन निकाल लिया और उसी में बाद में उसी पतीले में मैंने चावल रख दिए, क्योंकि और देखिए मैंने बर्तन भी उतने ही यूज़ किए। और मक्खन निकालने के बाद देखिए जो मुझे घी भी निकालना होता है तो मैंने जो घी है वो एक छोटी कढ़ाई में निकाला और बाद में उसी कढ़ाई में घी वाली ही थी जो उसी में मैंने फिर तड़का भी लगा दिया। देखिए, मल्टीटास्किंग अगर आपको करनी है तो पहले ही आपको अपने माइंड में प्रिपेयर करना होगा कि आपको क्या-क्या करना है। जैसे मैंने पहले ही अपने माइंड में सेट कर लिया था कि मुझे किचन में अब जाकर पहले आटा गूंदना है, उसके साथ साथ मुझे पहले दाल भी रख देनी है, मैंने चावल भिगो के रख दिए थे। और इसी तरह से फिर मैं जब किचन में दोबारा आई रूम को थोड़ा सा प्रिपेयर क्लीन करने के बाद, तब मैंने क्या किया, मैंने इधर से मक्खन निकाला, जो पतीले में मुझे चावल बनाने थे उसी में मैंने मक्खन निकाल लिया और मक्खन निकालने के बाद मैंने उसी में चावल रख दिए। और मक्खन जो मैं था मैंने उसे एक कढ़ाई में डाला और कढ़ाई में से घी निकाला और जितनी देर मेरा घी निकला, क्योंकि घी निकालने के लिए मुझे वहाँ खड़े रहना पड़ता, तो साथ ही साथ मैंने जो मुझे अपनी दाल को तड़का लगाना था, प्याज, टमाटर, लहसुन वगैरह जो था, मैंने सबकी कटिंग घी निकालते निकालते ही कर ली। तो इस तरह से आप भी अपना एक काम करते करते दूसरे काम को भी आप उसके साथ कर सकती हैं। ऐसा नहीं है कि आपको घी निकाल रही हैं तो आप ऐसे ही खड़ी हैं। देखिए, इस तरह से क्या होता है कि आपका काफ़ी टाइम सेव भी हो जाता है और आप काफ़ी काम निपटा भी लेती हैं, जिसके कारण आपको अपने लिए भी टाइम मिल सकता है।
देखिए, मैंने कढ़ाई में प्याज डाल दिए, घी डाल दिया, लहसुन जो काटा था मैंने वो भी डाल दिया और अब मैं इसमें हरी मिर्च वगैरह भी कट के डाल दूँगी। और ये मसाले को मैं सिम गैस पे रखकर पहले टमाटर को कट कर लूँगी ताकि मेरी जो कटिंग वटिंग का जो भी मेरा चीज़ें हैं मेरी सब एक जगह प्रिपेयर हो गई हैं। उसके बाद देखिए मैंने साथ के साथ फिर फुलके बनाने स्टार्ट कर लिए। तड़के को मैंने छोटी गैस पे रखा क्योंकि मेरे टमाटर भी कट गए थे और बस जैसे ही मेरे प्याज सिम गैस पे मैंने रखे और उन्हें भूनते रहे और उसके बाद मैंने उसमें टमाटर डाले। तब जब तक मेरा ये प्याज सिम गैस पे भून रहे थे तब तक मैंने उतनी देर में अपने फुलके भी बना लिए। तो देखिए एक ही बार में सारा काम निपट गया, उधर चावल भी हो गए, दाल को तड़का भी लग गया और मेरे फुलके भी बन गए। तो एक ही बार में आप अपना काम निपटा कर रसोई से जा सकती हैं। बार बार सिर्फ एक आलस करना कि मैं अभी बाद में कर लूँगी से आपका काम इतना पेंडिंग हो जाता है, इतना आपका घर भी मैसी हो जाता है। सिर्फ आपको एक अपनी आदत ये छोड़नी होगी कि मैं थोड़ी देर में कर लूँगी। थोड़ी देर में का मतलब ये होता है कि आपका बहुत टाइम तक वो काम लटक जाता है। तो जितना हो सके आलस को छोड़िए और अपने काम की तरफ ध्यान दीजिए। इससे आपका घर भी क्लीन शुरू होना शुरू हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि आप अपने घर को क्लीन नहीं कर सकती हैं, जब चाहें आप अपने घर को क्लीनिंग शुरू कर सकती हैं। बस आपको एक आदत को अपनी छोड़ना होगा कि मुझे अभी नहीं करना, थोड़ी देर में करूँगी, क्योंकि थोड़ी देर का मतलब होता है कि काम को छोड़ देना या वो आपका काम रह ही जाएगा, काफ़ी दिन तक वो काम आपका लटकता चला जाएगा।
दोपहर में अब बनाया है, एक मेरा टॉवल पड़ा हुआ था पुराना, उससे मैंने छोटा हैंड टॉवल बनाया है। तो चलिए मैं दिखा देती हूँ कि मैंने किस तरह से किया है। देखिए मम्मी डैडी की आई का ऑपरेट हुआ है, उस वजह से देखिए उनको भी टाइम देना पड़ता है। तो देखिए थोड़े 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 काम करते हुए इस तरह के बहुत you know time नहीं मिल पाता है कभी कभी मुझे अपने प्रोजेक्ट्स कंप्लीट करने के लिए, और फिर देर हो जाती है तो you know दिमाग पे ना टेंशन सी हो जाती है कि मैंने वीडियो अपलोड नहीं किया है। तो इसलिए अगर हो सके तो मैं एक दिन छोड़ के वैसे मैं वीडियो डालूँगी, क्योंकि एक दिन वीडियो बनाना और एक दिन एड, देखिए एडिट करने में भी टाइम लगता है। और फैमिली में रह के आपको पहले फैमिली को टाइम देना पड़ता है, फिर बच्चे भी हैं, देखिए हर किसी को आपको देखना पड़ेगा। तो इसलिए चलिए मैं बता देती हूँ, चलिए देखते हैं दोपहर में मैंने क्या किया है।
तो देखिए जो मेरा एक टॉवल पुराना था उसके बीच में से मैंने एक जो एम्ब्रॉयडरीड वाला पीस था उसे कट कर लिया है टॉवल का, और ये मेरे पास एक फैब्रिक पड़ा हुआ था उसकी मैंने इस तरह से स्ट्रिप कट कर ली है। तो चलिए इस अब मैंने इसके हम कैसे बनाएंगे। तो ये जो हमने हैंड टॉवल लिया है, छोटा टॉवल की कटिंग की है, उसके तीन तरफ हम इस तरह से ये वाली जो हमारा फैब्रिक की पाइपिंग रेडी की है हमने, उसे हम तीन तरफ लगा देंगे। इस तरफ तीनों तरफ आप मशीन से आप इसे स्यू कर दीजिए तो ये आपके टॉवल की एक बहुत अच्छी सी बीडिंग रेडी हो जाएगी। इसके बाद आपने क्या करना है, देखिए उसके बाद जो हमारा फो, जो फोर्थ कॉर्नर था जिस पे हमने पाइपिंग नहीं लगाई थी, उस पर हमने इस तरह से छोटी छोटी सी गैदर्स डालनी है, छोटी छोटी सी प्लीट्स डालनी है, जैसे हम स्कर्ट पे डालते हैं उस तरह की प्लीट डालने के बाद देखिए मैंने एक नॉटिंग के लिए जो थ्रेड होता है इस तरह से मैंने एक पाइपिंग लगा दी इस पर सेम वही वाली जो गैदर्स डाल के। और इसके बाद देखिए हमारा एक नॉटिंग वाला टॉवल रेडी हो गया है। ये टॉवल दरवाजे पे बांधा हुआ आप किसी पे भी लगा सकते हैं, आप अपने फ्रिज के डोर पे लगा सकते हैं, आप चाहे तो अपने किसी दरवाजे पे या किसी हैंडल पे कहीं पे भी लगा सकते हैं। बहुत ब्यूटीफुल लगते हैं इस तरह के टॉवल्स लगे हुए। तो ये देखिए मैं अपने बाथरूम में दिखा रही हूँ। मेरे इस बाथरूम में एक्चुअल में टॉवल हैंगर नहीं लगा हुआ था, भूल गए थे लगाना। तो फ़िलहाल जब वर्क दोबारा काम शुरू होगा तब ही लग पाएगा। तो तब तक मुझे देखिए टॉवल की बहुत दिक्कत हो रही थी, तो इस तरह से मैंने ये टॉवल बनाया और बाथरूम के डोर के हैंडल पे मैंने इस तरह बांध दिया क्योंकि वॉश बेसिन के साथ ही पड़ता है, तो बहुत अच्छा लगता है ये टॉवल इस तरह से लगा हुआ।
होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलेंगे फिर एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तो तब तक के लिए bye, thank you for watching.